हेलो फ्रेंड्स, आज का टॉपिक है पांडु। बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट ये टॉपिक बनता है। यहाँ से ट्वेंटी मार्क्स का क्वेश्चन बनता है और टेन मार्क्स का भी आ जाता है। तो आज हम पांडु में सबसे पहले पढ़ने वाले हैं परिभाषा, निदान, पूर्व रूप, भेद, सामान्य लक्षण और चिकित्सा। और इसमें हम ऐसे श्लोक भी देखने वाले हैं जो सभी व्याधियों में हम लिख सकते हैं। तो आप ये वीडियो लास्ट तक देखिएगा। तो अब हम स्टार्ट करते हैं पांडु। पांडु को मॉडर्न में कोरिलेट किया गया है एनीमिया से। एनीमिया मतलब रक्त की अल्पता होना, और यह रसवाह स्रोतस की व्याधि है। तो हम इसे ऐसे भी याद कर सकते हैं कि रस धातु में विकृति होने से रक्त धातु का निर्माण न होना, जिसकी वजह से रक्त की अल्पता हो जाती है। तो हमें पता है रस धातु के बाद रक्त धातु आती है। तो रस तो रस धातु की विकृति होने से रक्त धातु का निर्माण न होना, जिसके कारण क्या होगा, रक्त की अल्पता हो जाएगी और Pandu Rog हो जाएगा। और पांडु का वर्ण कैसा होगा, पीत वर्ण का हो जाता है। पांडु में रोगी का वर्ण पीत वर्ण का हो जाता है। अब हम देखते हैं निरुक्ति। तो निरुक्ति में हमें ये श्लोक याद करना है, पांडस्तु पीत भागार्थ केतकी धूल सा निम। तो ये क्वेश्चन आपका एमडी में भी पूछा जाता है कि पांडु का वर्ण किस फूल के समान बताया है। तो आपको याद करना है केतकी। केतकी का जो वर्ण होता है वो पीत वर्ण होता है। तो इसमें केतकी के फूल के समान पांडु का वर्ण बताया है। अब है परिभाषा। परिभाषा है जिस रोग में रोगी की त्वचा का वर्ण श्वेत पीत हो जाता है उसे Pandu Rog कहा जाता है। तो इसमें रोगी की त्वचा का वर्ण आपका पीत वर्ण का हो जाता है। अब हम देखते हैं निदान, मतलब किन कारणों से Pandu Rog होता है। तो पहले है आपका आहारज निदान। तो इसमें देखते हैं विरुद्ध आहार सेवन करने से, अम्ल, लवण और क्षार का सेवन करने से, उष्ण पदार्थों का सेवन करने से, निष्पाव मांस, पिनियाक का सेवन करने से और मिट्टी का सेवन करने से Pandu Rog होता है। अब हम देखते हैं विहारज। विहारज में पहला है आपका अति व्यायाम करने से, दिवा शयन करने से मतलब दिन में सोने से, वेगों का धारण करने से, काम करने से, चिंता करने से, भय करने से, क्रोध करने से और शोक करने से आपका Pandu Rog हो जाता है। अब हम देखते हैं संप्राप्ति।
तो इन निदानों का सेवन करने से आपका पित्त प्रधान त्रिदोष प्रकोप होता है, मतलब त्रिदोष प्रकोप होता है, उसमें भी आपका प्रधान होता है पित्त। और पित्त कौन सा होता है? साधक पित्त। तो ये भी आपका एमडी में पूछा जाता है कि कौन सा पित्त प्रधान प्रकोप होता है? साधक पित्त। उसके बाद ये साधक पित्त त्वचा व मांस के मध्य स्थान संशय हो जाता है, जहाँ पर जाकर वह कफ, वात, रक्त और मांस को दूषित करता है, जिसके बाद त्वचा का पांडुवर्ण हो जाता है और Pandu Rog हो जाता है। तो हम दोबारा देख लेते हैं संप्राप्ति। निदानों के सेवन से पित्त प्रधान त्रिदोष प्रकोप होता है, जो त्वचा व मांस के मध्य स्थान संशय होता है, वहाँ पर जाकर वह कफ, वात, रक्त और मांस को दूषित करता है, जिसके कारण त्वचा का पांडु वर्ण होना और Pandu Rog हो जाता है। अब हम देखते हैं भेद। तो आचार्य चरक ने पांडु के पांच भेद बताए हैं, आचार्य सुश्रुत ने पांडु के चार भेद बताए हैं और आचार्य वाग्भट ने पांडु के पांच भेद बताए हैं। तो आप इसे ऐसे भी याद कर सकते हैं कि पांडु में जो पा है मतलब आप ले सकते हैं पाँच, और इसी को हम फोर बना सकते हैं। तो आचार्य सुश्रुत ने बताए हैं फोर और आचार्य वाग्भट के भी पाँच हैं। तो आचार्य चरक के देख लेते हैं कौन कौन से पांच हैं। पहला है वातज, सेकंड पित्तज, थर्ड है कफज, फोर्थ है सन्निपातज और फिफ्थ है मृदु भक्षण जन्य, मतलब मिट्टी खाने से जो Pandu Rog होता है। आचार्य सुश्रुत ने बताए हैं चार, वातज, पित्तज, कफज और सन्निपातज। आचार्य वाग्भट ने बताए हैं पांच, वातज, पित्तज, कफज, सन्निपातज और मृतिका भक्षण जन्य। अब हम देखते हैं पूर्व रूप। इसमें ये श्लोक आपको याद करना है। तस्य लिंगम भविष्यते हृदय स्पंदनम रोक्ष्यम स्वेद अभाव श्रमस्थता। इसका मतलब है कि भविष्य में होने वाली व्याधि के लक्षण यहाँ पर बताए गए हैं। तो लक्षण है हृदय स्पंदन होना, रोक्ष्यम मतलब ड्राइनेस, स्वेद अभाव मतलब लॉस ऑफ स्वेटिंग और श्रमस्थता मतलब थकावट। तो ये श्लोक हम एक ट्रिक से याद कर लेते हैं। तो ट्रिक है रस। तो यहाँ पर लिखना है ट्रिक है मतलब कि एच रस। हमें पता है कि ये व्याधि रस व स्रोतस की व्याधि है, तो ट्रिक से याद कर सकते हैं। ट्रिक है रस। एच से हो गया आपका हृदय स्पंदन, आर से हो गया आपका रोक्ष्यम, एस से हो गया स्वेद अभाव और एस से हो गया श्रमस्थता। अब हम देखते हैं सामान्य लक्षण। तो सामान्य लक्षण में आपको ये श्लोक याद करना है। सा अल्परक्तो सा अल्पमेदस्को निसार शिथिल इंद्रिय, मतलब अल्प का अल्प रक्त होना, अल्पमेद होना, निसार मतलब लॉस ऑफ लस्चर और इंद्रियों का शिथिल होना। अब हम देखते हैं विशिष्ट लक्षण। यह लक्षण आप सभी व्याधियों में लिख सकते हैं। तो वातज का है कृष्णता, पांडुता, रुक्षता होना, अंगमर्द, तोद होना और सौंफ होना। पित्तज में पीतता होना, हरिद्रता, धा, तृष्णा, मूर्छा, मल मूत्र पीला और उद्गार। कफज में देखते हैं लक्षण गौरव, तंद्रा, श्वेतवर्ण, आलस्य, मल मूत्र नेत्र श्वेत होना और शोथ होना। सन्निपातज में इन तीनों दोषों का मिश्रित लक्षण होते हैं। अब हम देखते हैं मृद भक्षण, मतलब मिट्टी खाने से कैसे पांडुरोग होता है। तो मृद भक्षण जाने ज़्यादातर बच्चों में देखा गया है, तो ये बच्चों में होता है। तो देखते हैं जब बच्चे मृत्तिका भक्षण मतलब मिट्टी का सेवन करते हैं तो मिट्टी आपकी तीन प्रकार की बताई गई है। पहली है कषाय मृत्तिका, दूसरी है ऊषर मृत्तिका और थर्ड है मधुर मृत्तिका। तो कषाय हमें पता है कि जो रस होता है कटु तिक्त कषाय, वह वात का प्रकोप करता है। ऊषर जो होता है गुण, वो पित्त का प्रकोप करता है और जो मधुर रस होता है वह आपका कफ का प्रकोप करता है। तो मृत्तिका का गुण जो होता है वो रुक्ष गुण होता है, जिसकी वजह से वो मृत्तिका अविपाक होती है, मतलब इनडाइजेस्ट होती है। तो वह स्रोतो अवरोध कर देती है, जिसके कारण धातु पोषण अभाव, धातु का पोषण नहीं हो पाता है और दोष जो है प्रकोप हो जाते हैं, जिससे इंद्रियों का बल नाश हो जाता है, बल, वर्ण और अग्नि का नाश होता है, अग्नि का अग्नि मंद हो जाती है, ओज का क्षय हो जाता है, जिससे हमारा पांडुरोग हो जाता है। अब हम देखते हैं लक्षण, मिट्टी खाने से क्या लक्षण होते हैं। तो होता है पहले शोथ, मतलब इन्फ्लेमेशन हो जाती है आपकी अक्षिकूट में, गंड में, भ्रू में, पाद में और नाभि में। सेकंड है आपका उदर कृमि, उदर में कृमि हो जाते हैं क्योंकि मिट्टी खान मिट्टी में कीड़े होते हैं तो उदर में भी जिसके कारण कृमि हो जाते हैं। अब हम देखते हैं चिकित्सा सूत्र। तो यह चार पॉइंट आप सभी व्याधियों में लिख सकते हैं। तो पहला है आपका निदान परिवर्जन करना, सेकंड है संशोधन चिकित्सा, थर्ड है संशमन चिकित्सा और फोर्थ है पथ्य अपथ्य। तो आप ये श्लोक सभी व्याधि में लिख सकते हैं। संशोधनम संशमनम निदानस्य च वर्जनम एतावद बीसजा कार्य रोगे रोगे यथा विधि। तो ये चिकित्सा सूत्र का श्लोक है और यह क्वेश्चन आपसे पेपर में पूछा जाता है, तो आपको ये श्लोक याद करना है। अब हम देखते हैं निदान परिवर्जन। यह श्लोक भी आप सभी व्याधियों में लिख सकते हैं क्योंकि सभी व्याधियों में सबसे पहला जो सूत्र है वह निदान परिवर्जन है। तो देखते हैं वात आदि नाम प्रतिघात प्रोक्ता संक्षेप क्रिया योगे निदान परिवर्जनम।
मतलब कि सभी रोगों में प्रथम जो सूत्र है वह है निदानों का परिवर्जन करना। मतलब जिस रोग से, जिस कारण से वह व्याधि हो रही है, उन कारणों का त्याग करना ही निदान परिवर्जन है। अब हम देखते हैं संशोधन चिकित्सा। तो इसमें आपको ये श्लोक याद होना चाहिए। तत्र पांडवाम्ययी स्निग्धे तीक्ष्ण ऊर्ध्व अनुलोमिके संशोध्यो मृदुभिस्तिक्ते कामली तु विरेचने। मतलब स्निग्धे मतलब आभ्यंतर स्नेह करना है, तीक्ष्ण ऊर्ध्व अनुलोमिके मतलब तीक्ष्ण वमन करना है, और संशोध्य में आपको मृदु भिस्तिक्ते करना है, मतलब विरेचन मतलब मृदु विरेचन कर्म करना है। और यही मृदु विरेचन कर्म आपका कामला में भी बताया गया है। तो यही चिकित्सा आपकी कामला में भी है। तो ये श्लोक संशोध्य मृदुभिस्तिक्ते कामले तु विरेचनीय आप कामला में भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर आपका है मृदु, मृदु विरेचन कर्म आपका कामला में भी होता है और पांडु में भी होता है। अब हम देखते हैं स्नेहन। स्नेह के कुछ द्रव्य याद कर लेते हैं। पंचगव्य घृत, सेकंड है महातिक्त घृत, कल्याणक घृत और आरगवद आदि घृत। यह चारों आपका साधक पित्त का शमन करते हैं। तो इसको हम ट्रिक से याद कर लेते हैं। कल्याण ने महागव्य का वध कर दिया। गव्य मतलब गाय और महा हो गई आपकी बड़ी, मतलब कल्याण ने महागाय का वध कर दिया। तो कल्याण से हो गया आपका कल्याणक घृत, महा से हो गया महातिक्त घृत, गाय की तिथि आपकी पाँच तो हो गई आपकी पंचगव्य घृत, और वध से हो गया आपका आरगवध आदि घृत। तो ऐसे हम ये इसमें याद कर लेंगे। अब हम देखते हैं तीक्ष्ण वमन कर्म। तीक्ष्ण वमन कर्म आपको करना है मृदु भक्षण जन्य पांडु में। थर्ड है आपका तीक्ष्ण विरेचन कर्म, यह आपको करना है विशेषकर पित्तज पांडु में। और किससे करना है? गोमूत्र व दुग्ध से, केवल दुग्ध से, या फिर निशोध चूर्ण से। हमें पता है कि निशोध जो है हमारा विरेचन कर्म करता है। फोर्थ है हमारा रक्त बस्ती। ये आप, आपको बताइए चरक ने कि रक्त का क्षय होने की अवस्था में हमें अजा रक्त बस्ती का वर्णन बताया गया है। अब है संशमन चिकित्सा। इसमें ये श्लोक इंपॉर्टेंट है। वातिके स्नेह भूयिष्ठम पैतिके तिक्त शीतलम श्लेष्मिके कटु तिक्त उष्णम विमिश्र सन्निपातिके। मतलब वातज में आप स्नेह चिकित्सा करेंगे, पित्तज में आप तिक्त शीतलम औषधि की चिकित्सा करें, कफज पांडु में हम करेंगे कटु तीक्ष्ण उष्ण वीर्य औषधि से चिकित्सा, सन्निपातज में हम करेंगे विमिश्र चिकित्सा, मतलब वातज पित्त कफ इन तीनों की मिश्र चिकित्सा हम करेंगे सन्निपातज में। फिफ्थ है मृदु भक्षणजन्य पांडे पांडु में, इसमें हम पहले निदान परिवर्जन करेंगे और सेकंड हम कृमि उपचार करेंगे। सभी प्रकार के पांडु में पथ्य अन्न का सेवन करेंगे।
अब हम देख लेते हैं पथ्य अपथ्य। तो ये श्लोक भी आप सभी व्याधियों में लिख सकते हैं। पथ्य सेति गदरस्य किम औषध निषेवने, पथ्ये असति गदरस्य किम औषध निषेवने। इसका मतलब है रोगी व्यक्ति के लिए जितना आवश्यक औषधि है उतनी ही आवश्यक उसके लिए पथ्य है, क्योंकि यदि उसने पथ्य का सेवन नहीं करा तो वह कितनी ही औषधियाँ खाए
वह रोग से मुक्त नहीं हो सकता।
तो पथ्य सेवन करना उतना ही ज़रूरी है जितना कि औषध का सेवन करना। तो यह श्लोक आप सभी व्याधियों में लिख लीजिएगा। अब है पथ्य, क्या क्या हमें सेवन करना चाहिए। पथ्य मतलब हो गया क्या हमारे लिए हितकर है, और अपथ्य मतलब हो गया क्या हमारे लिए अहितकर है। तो पथ्य में देखते हैं यव, शाली चावल, मधु, घृत, हरिद्रा, शुंठी, गौमूत्र, गाजर और केला। अपथ्य में है अम्ल, लवण, मत्स्य, तांबुल, मांस और तिल। अब हम कुछ और चिकित्सा देख लेते हैं। यदि गर्भिणी को पांडु हो जाए तो हमें उसे धात्री लोह देना चाहिए। सेकंड है रक्त पित्त जन्य पांडु, मतलब रक्त पित्त के कारण अगर पांडु हो जाए तो हमें वासा गुडुच्चादि देना चाहिए। थर्ड है पांडुजन्य शोभ, मतलब पांडु के कारण यदि इन्फ्लेमेशन हो जाए तो हमें पुनर्नवादि देना चाहिए। फोर्थ है स्त्री, बालिका और बंध्यत्व, तो इसमें हमें दाढ़ी आदि घृत देना चाहिए। फिफ्थ है स्थूल रोगी, मतलब ओबीस पेशेंट में हमें लोह आसव और अयस्कृति देना चाहिए। आई होप आपको समझ आया होगा। अगर आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट ज़रूर करिएगा। Thank you.